अगर आप लोग मद्वदेश के किसी भी गवर्मेंट एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं इसमें आपका MPPSC हो गया या आप दिखते हैं कि व्यापम की एक्जाम होते रहते हैं सिक्छक भरतिया होते रहते हैं पुलिस कॉंस्टिवल के लिए होता रहता है ऐसा ही दरोगा हो गया, पटवारी हो गया, जेल पहरी हो गया इस तरह के अनेकों एक्जाम होते हैं और इन सब के अगर पुराने कुश्टन्स पेपर उठा के देखेंगे न तो आपको मालू होगा और मालू चलेगा भी कि Current Affairs से आपकी परिच्छाओं में अच्छी खासी संख्या में कुश्टन्स पूचे जाते हैं और खासकर जो मद्वदेश में घटनाए घटती हैं उनकी बात कर रहा हो में तो हम लोग क्या कर रहें कि हर महीने की Current Affairs कवर कर रहें और अभी तक दो महीने की Current Affairs हम लोग खतम कर चुके हैं जन्वरी और फरवरी 2022 की यह आप देखें मार्च 2022 में जो घटनाए घटी हैं उनका एक ओवर भी हम लोग ले लेते हैं मत्वूर जो तत्थे उनसे जुड़े हुए उन्हें भी देख लेते हैं और इन क्लासों को आप लोग Revision की Point View से देख सकते हैं एक बार आप लोग मत्विदेश के बारे में जान लिए उसके बाद हम लोग आँगे बढ़ते हैं यह आप देखें आपको मत्विदेश दिखाई दे रहा है देखें हमारा प्यारा भारत है इसमें आप देखेंगे बीच में आप लोग मत्विदेश देखते हैं इसलिए असे हिदय पिदेश मत्यविदेश के नाम से जानते हैं एक Question कई बार कुछ लेता है मत्विदेश के बहुत सारे नाम हैं नदियों का मायका, सुयावीन पिदेश, हेदय पिदेश, कोहिनूर पिदेश या हीरा पिदेश, लगू भारत, टाइगर श्टेट, सेंटल फुरोवेंस, बरार के नाम से भी जानते हैं। और जो हेदय पिदेश है न, एपंडित जवाल लाल नहरू ने नाम दिया था। ठीक है? और मद्देश किसी ने नाम दिया था? एवी पंडित जवाल लाल नहरू ने नाम दिया था। में फैला हुआ है। और कई जगे 3,8,245 बर किलो मेटर भी देखने को मिलता है। यहां विदान सवा में 230 सीटे हैं, राज्य सवा में 11 सीटे हैं, लोग सवा में 29 सीटे हैं आपको देखने को मिल जाएंगी। तो यह भी याद रखेगा। यह आप देखे सबसे उत्तर में चलिए पहली ख़बर हैं, उज्जेन की जनता ने राम घाट, दत्त अखाडा, ने सिंग घाट, गुरू नानक घाट, सोनहरी घाट पर 11,171,078 दिये जलाकर गिनीजबुक औफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में उज्जेन का नाम दर्ज किया है। और गिनीजबुक औफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की पिती निया रिकॉर्ड दर्ज किया है। अर्वेंद रजक और संजीब कोटिया ने कांस पदक जीता है। ये तीन नाम आप लोग याद रखेगा। दीपक सर्मा, अर्वेंद रजक और संजीब कोटिया। इस तरह के जो पदक रहते हैं, जो पुरुसकार मिलते हैं, उनके बारे में भी एक सावान जानकारी रखा करिएगा। उनसे भी कुछन्स पूच लेता है। अंगली खबर 3 मार्ट 2022 की है। और मंद दीप में इसराइल की कंपनियों के कुछ पितिष्ठान भी काम करते हैं। मुकमंतरी न कहाए कि इसराइल द्वारा प्राप्त सुजाओ पर विचार कर अमल किया जाएगा। और मत्पिदेश में उद्वोगिक निवेस की संभावनाओं को भी इसराइली कंपनियों के सहयोग से बड़ाबा दिया जाएगा। सेचाई छेत में भारत और इजराइल द्वारा मत्पिदेश की बुंदेल खंड अंचल में जल परियोजनाओं पर कार किया जा रहा हैं। और इजराइल की किर्सी छेत्र सेली से मत्पिदेश पेरेत हैं। तो ये भी खबर याद रखेगा। अंगली खबर की तरब बढ़ते हैं। तीन मार्ट 2022 की है। इस दिन मुकमंती सिवरा सिंग चोहान की अध्यक्षता में हुई मंती परशत की बैठक में नवीन और नभी कर्णिय उर्जा मंत्रा ले भारत सरकार की सौर उर्जा पार्क योजनाब में अल्टा मेगा। रिन्यूवल एनर्जी पावर पार्क में मोड में सौइकिती उर्जा उर्जा पार्क नोसो पच्चास मेगावाट को विक्सित की जानी की सौइकिती दी गई है। और इन पार्के के विकास के लिए रीबा, अल्टा मेगा सोलर लिमिटेट सौर परियोजना, सौर पार्के परियोजना विकास सा अत्मक होगा, और उंका रेसो जलासर पर पिस्ताविच 600 मेगाबार्ट चमता की फिलोटिंग, सौर परियोजना बारतमार पजिद्यस्त में वि परियोजनाओं से उत्पादित बिद्धुत का क्रे मद्ध पिदेश पावर मैनेजमेंट कम्पनी लिंपेटिड द्वारा राजी की सौर आरपीयों की आपूर्ती और राजी के उपयोग के लिए किया जाएगा और से इस बिद्धुत क्रे अनसारजिनिक संस्थाओं द्वा देश में आप देखे वर्तमार में कुल 2380 मेगावर्ट चमता की सौर उर्जा परियोजना इस्थापना धीन है और याद रहे पिदानबंती नयद्मोदी द्वारा गिलासगों में आयोजीत कॉप 26 सम्मेलन में देश के लिए वर्स 2030 तक 500 गीगावर्ट 5 लाक मेगावर्ट की नभी करनिये ओर जा परियोजनाओ के स्थापना का लक्ष भी रखा गया है तीक है अंगली खवर की तरफ चलते हैं अंगली खवर है आप देखेंगे तीन मार्ट 2022 की तीन मार्ट 2022 को अरवन हाट गोहर महल में आजादी के 75 वे अमरित महुसाओं के तह 14 दिवसिये हैंड करगा विकास नेगम लेमेटर भोपाल द्वारा केंदरिय वस्त मंतराले की सहयोग से इस इस पेसल हैंडलों एक्सपो का आयोजन अरवन हाट गोहर महल में किया जा रहा है खादी वं गुराम उद्देव की परवंद संचालक अनुवा स्रीवास्तों ने बताया कि एक्सप दुकानों के साथ 25 आयस्थाई दुकानों का अत्रेक्त निर्मार किया गया है और इस पेकार आप देखें 60 दुकानों में भीविन राजी के बुनकर हैंडलों वस्त विक्रय के लिए उपलब्द है और इस 14 दिवसी हैंडलों एक्सपो में फिती दिन सांस्कितिक कारकरम भ 22 की है इस दिन मुकमंत्री सिवरा सिंग चोहान की अध्यक्स्ता में फिदेश की आति विकास की दृष्टी गत राश्ती और अंतराश्ती ब्यापार में फिदेश की हिस्सेदारी बढ़ाने निर्यात को प्रोसान देने और रोजगार सिजन की संबंद में नीती निधारन क इनकी लिए मत्धेश्ट्रेज्ट्रेड्पिर्मोसनल प्रोमोसन कांसल का गठन किया है ड्रेड्ड प्रोमोसन कांसल मुक रूप से कारा संती द्वारऄ पिस्तूत एजैंडा पर अनुमोदन और शु양किती पिदान करेगी यह काउंसिल आश्टी और नतराश्टी ब्यापार के अनुसार चैनित उत्पादों की गुडवत्ता विड़्दी और वेलू एडिसन के समध में भी नीती निर्धारन करेगी और काउंसिल में वित्त सूक्ष मो लगू और मध्यम उद्यव बन उद्धोगित नीती और निवेस प्रोशाहन परिवाहन परयाटन बिज्ञान एवं परुद्धोगिकी उद्ध्यान की एवं खात पिसंसकन कोटीर एवं ग्राम उद्ध्यो किरसी तकनीकी सिक्षा एवं सदस होंगे मत्विदेश राज जी उजना आयुक की उपाध्यक्ष मुक्ष सचिप किरसी एवं फूर्ड प्रोसेसिंग फारुमिष्टीकल टेक्स्टाइल एवं गार्मेंट आटो मोबाइल एवं इंजीनरिंग और आईटी आदी सेक्टर की राजिस्तरिय संस्थाओं के पिती निदी और एवं राज जन्रियात आयुक्त भी काउंसल के क्या होंगे सदस मनाए गया और प्रमुक्ष सचिप उद्धो के निती और निवेस परोसां कांसल के सदस सचे होंगे इसमें ठीक है आँगे चलते हैं हम लोग अंगली खबर 3 मार्ट 2022 की है इस दिन राज सा में नई सम्ती का गठन किया है और अनुसूचित जन्जाती सबसे जानदा मत्विदेश में देखने को मिलती है मुखमंती सिवरासिंग चोहान की अध्यक्षता में गठित की गई नई सम्ती में मंतरी सांसत बिधाये को संबंदित अधिकारियों को सदस बनाये गया है और अनुसूचित जाती कल्यान एबं जन्जाती कार मंत्री मीना सिंग और तीन सांसत गजन सी पढ़िल हिमादरी सिंग और महेंदी सिंग सोलंकी को सदस नावंकित किया गया है और एसी पिकार नौ बिधाये कुंगर सिंग टेकाम सोलोचना रावत राम दंगोरे मनीशा सिंग हरी संकर खटी, रगुनाद मालविय, डॉक्टर योगिस, पंडागे, गोपी लाल जाटो, राजेस प्रिजाबती, और मुक्ष सचे प्रमुक्ष सचे ग्रह, पुलिस महानिदेशक और निदेशक एबं निदेशक उपनिरिक्षक राष्टी अनुसूचित जाती अनुसू उजवेकिस्तान के तासकंद में आयोजित एसीन फिसिंग चेंपियंसिप में रज़त पदक जीता है, इनका नाम क्या है? प्रिज्या सिंग, एसीन फिसिंग चेंपियंसिप का आयोजिन उजवेकिस्तान के तासकंद में 24 फरवरी से 3 मार्ट 2022 तक किया गया है, प्रिज्या अंगली खबर है चैमार 2022 को मद्धपिश की परेटन संस्किती और धार्मिक निया सेवं धर्मस्त मंतरी उसा ठाकोर ने होटल पलास रेजी डैनसी में MPT सदरन सदरन सपाई सेज का सुबारम किया है और यह साउसर पर मंतरी ने कहाई कि परेटन निगम के इस नवाचार में से भीम बैटका, सांची और भोपाल आने वाले परेटकों और आम जनों को दच्छड भारती बेंजनों का ऑथेंटिक स्वाद मिलेगा साथी निगम के ब्योसा में भी विद्धी होगी और आप देखें कैफे टेरिया की सफलता पर इसे निगम के अन्य होटलों में भी संचालित किया जाएगा और प्रवंद संचालक परेटन विकास निगम एस बिसुनातन ने बताये कि कैफे टेरिया को दच्छड भारती बेंजनों के लिए विसेश रूप से नमीनी के कर दच्छड भारत की अनुरूब थीम रखी गई है और कैफे कैफे टेरिया में साउथ इंडियन बेंजनों को विसेश रूप से तियार करने के लिए सभी अत्यादुनिक और उपयोगी किच्छन उपकरन भी इस्थापित किये गये हैं और लगभग बारे सो बर्ग फिट में तेयार MPT Southern Spices की चमता 40 प्यक्तियों की है अथितियों की संक्या में बिद्धी होने पर चमता में बिद्धी की जा सकेगी MPT Southern Spices का मुख आकरसन साउथ इंडियन ठाली है जो बेज और नौन बेज दोनों ही मीनों में उपलब्द है साथी आने बाले परेटा को आमजन को अपपम, पोटे, इंडिया पंप, केरला परोठा, परूपो, वाडा, पोडी इटली, पोडी उटली, वडाई, बनाना सब बज्जी, मिर्ची बज्जी, दच्छन भारत की पाय, समखीर का लजीज स्वाद मिलेगा दच्छन भारतिये खाना यहां मिलेगा यह, देखने को मिलेगा अंगली खबर है आपकी, एच्छेमाट 2022 को मुकमंतिरी ने सिहोर जिले की बुद्धनी सहरी के गौरब दिवस की अउसर पर विभिन विकास्प कारेょओं का लोकरपण और भीओमी पूजन करते हुए कहा है कि बुद्धनी को देख का पहला बाटर, फिलस और अध्भूस सहर बनाया जाएगा और मुकमंतिरी ने कहा है कि इंदो और देख का पहला बाटर, फिलस सहर बनाना बनाया जाएगा और इससे पहले मुक्मंतिरी ने बुधनी में चबालेस करोड़ चपन लात रुपे की लागस से बने सीवरेस सिस्टम का लोकरपन और 69 करोड़ रुपे के निर्मार विकास कारियों का लोकरपन भूमी पूजन किया था। बुधनी में सभी घरों के निस्तारी पानी को सीवरेज प्लांट से जोड़ा जाएगा। को छोड़ने का संकल्प लें। और आप देखते हैं कि अब तो आपके घर के सामने हर एक गाड़ी आती है, गीला कचरा और सूखा कचरा पूरा अलग करके ले जाती है। अंगली खबर है, छे मार्ट 2022 को मुक्मंती सिवरासिंग चोहान के जर्म दिवस पर MP स्टेट को ऑपरेटिड डेरी फेडरेशन ने लिमिटेड द्वारा, पिदेश में 1600 सांची मिल्क पारलर पर मिलावट से मुक्ती अभियान में दूद टेस्टिंग की सुविधा का प्रोच की जाज करने की इस्ट्रिफ उपलब्द कराई गी है, और जिससे उभूकता तुरंथी दूद में मिलावट की जानकारी पर राप्त कर सकेंगे, और याद रहे मुक्मंती सिवरासिंग चोहान वा स्वास्त मंतरी डॉक्टर पिरवू राम चोधरी ने 11 नवंबर 2020 को राध्धानी भोपाल से पिदेश में मिलावट से मुक्ती अभियान की सुरुवात की थी, इसे अभियान की तरह बरतमान में 15 चलेत पिरयोक सालाइं चलाई जारी जारी है, पिदेश के स्वास्त मंतरी डॉक्टर पिरूहान चोधरी ने 8 परवी 2022 को छिदवारा नीमज और सही एक तरह से आप देखेंगे फिर बोले सकता है, अंगली खावर की तरफ चलते हैं, और निहा ठाकोर ने कांस पदक, इसके साथ ही भारतिय नौकारन टीम ने ACI खेलों के लिए क्वालिफाई कर लिया है, और रितिका डांगी गाउत ताजपुर आ नरसिंगपुर तहसिल जिला राजगर की रहने बाली हैं, वहीं निहा ठाकोर देवास जिले के हार्ट पिप इसे दो में दोनों खलाड़ी पहले और दूसरे स्थान पर हैं यह दोनों, ठीक है? तो यह भी याद रखना है आप लोगों को, अंगली खावर की तरफ चलते हैं, अंगली खावर आप देखेंगे, आठ मार्ट 2022 को, राजजपाल मंगू भाई पटेल हैं, इन्हों ने मद्धकरिस पर्याटन टायम स ओप इंडिया और ताज गुरॉप द्वारा आउजप टायम स परेशन ट्राइवल ट्रेज एवं ताज ट्राइवल फूर्ड फेस्टिवल का उधगाटन किया हैं, एस आउसर पर जनजाती कारिवं अनुसूचित जाती कल्यार मंतरी मीना सिंग ने कहाए कि जनजाती समाज की सिल्फ कला और खाद भदार्तों की उचित विपडन विवस्था की प्रयास की दिसाप में यह आयूजन एक सार तक पहले है। संपेशन की द्वारा महाभारत के दुस्थासन बत की पिसंग को पिस्तुत किया गया है। सीमेंस इंडिया और GIZ इंडिया के मद्ध त्रीपक्षी MOU पर संपादित किया गया है। और मद्ध पिस कॉसल विकास के संचलक जितन सिंग राजे और सीमेंस इंडिया के धरमबीर सिंग और GIZ इंडिया की उसा गनेश ने इस पर M.U. पर हस्ता अक्षर किया। संचलक जितन से इने बताई कि इंडो जर्मन एने से टेप्षोर टेक्निकल एजूकेशन प्रोग्राम काउदिस जर्मन डूल विवसाइक सिक्षा और पिसिक्षन मोडल की आधर पर भारत में उच गोडबत्ता बाले पिसिक्षन के लिए रूप रेखा की स्तिती निर्मित करना है उन्होंने बताई कि मत्तिस के चार इंडर्स्टी कलेक्टर और समधित 34 सास्किय आई ती आई को आई जी एन आई टी इई प्रोग्राम के लिए चैन किया गया है इसमें ग्वालीय सिफुरी इंडर्स्टी कलेश्टर में 7 सास्किय आई टी आई और जवलपुर कटन द्वारा आई टी आई के प्याचार संस्था पिरमुक टैनिंग एवं पिलेस्मेंड अधिकारी ट्रेड के पिसीक्षण अधिकारियों की चमता निर्माड ता निर्माड एवं आई ट्रेड एलेक्टीशन फिटर टर्नर मसीनिस्ट और एलेक्टोनिक से मेकेनिकल के अंतराश्की महिला देवसपर मत् पिदेश की पिदेश की महिलाओं को बैंकों से हौने बाली प्रिकियागत परियसानियों को ध्यानमे रखते हुए धनावाओ को दूर करने के लिए पंजाब नेशनल बैंक और सेंटल बैंक आप इंडिया के सहयोग से रेड उपलब्द कराने की बिसे सेवजना की सुरुआत की गई इसके तहट पिदेश की लगबग 7136 महला समुहों को 180 करोर रुपे करेड उपलब्द कराया गया है बिभाग द्वारा के सोरी बालिकाओं के लिए अपारजीता मारसल आर्ट पिसिक्षन कारकरम की सुरुआत की गई है इसमें पितेक जिले की 150 के सोरी बालिकाओं को खेल एवं इवा कल्यार विभाग के सहयोग से बॉक्सिंग, जुडो, कराटे, ताइकवांडो और एवं कुस्ती में 10 दिन का पिसिक्षन दिया जाएगा महला बाल विकास बिभाग के महला मैदानी अमले के स्वास्त और पोसंड इस्तर के परिच्षन एवं उपचार के लिए स्वास्त परिच्षन सिविर भी प्यारम किया गया है अपर मुक्ष सचिव आसोक साह ने अंतराश्टी महला दिवस पर सो सहतर समोह के हितगराहियों को बैंक के सहयुक से आठ होटो और एक ए रिक्सा की पिती कात्मक चावी का बिवत्तरन भी किया है और संचालक महला बाल विकास डॉक्टर राम राव भोसली ने बताए कि पिदेश में अब तक लगबग 41 लाग से जानदा बच्चों को लाडली लच्मी योजना कलाम मिला है या पिक्रिया निरंतर जा रही है उन्होंने बताए कि जो पंच्यायते बेटियों के जनम का उत्साव मनाएंगी उसे लाडली फरनली घोसित किया जाएगा अंगली खबर है आपकी आठ मार्च 2022 को पंच्चालक उत्तम कुमार सर्मा ने बताया कि पिदेश में पंच्चालक में गिद्धों के वहवार और रहवास की मामलों में तुरमारिक जानकारी जुटाने में देश में पहली बार अनूटी पहल सुरू हुई है यहां गिद्धों को पकड़कर GPS टेगिंग की जा रही है और पंच्चालक में गिद्धों पर GPS टेगिंग का कार पंच्चालक उपकरणों से टेग किया गया है इसमें 3D तुरंड सेंसर सामिल है GPS टेग डेटा उपकरए की माध्यम से टेग किया जा रहा है और गिद्ध टेली मेट्री परियोजना की बड़ी उपलब दिये गिद्ध टेगिंग भारत की ओल्ड वर्ल्ड गिद्धों के बिलुप्त होने से रोकने और सारक्षन की सुनियोजित पहल है इस अनूठी पहल से अब तक 14 गिद्ध परजातियों को 24 देशों में टेग कर अध्यन किया गया है इसमें कोई भी भारत से नहीं है भारत में गिद्धों की नौ परजातियां है गिद्ध परजातियों के संक्षन में पिदेश को अच्छे परजाम मिले हैं और 2021 में गिद्धों की संक्या बढ़कर 9,440 हो गई पहले बहुत गिद्ध दिखाई देते थे लेकिन आप देखते हैं कि पसू में जो आप दिखते हैं हानी कारक इंजेक्षन लगाया जाते हैं फिर आप देखते हैं पसू जब खतम होते हैं तो वो खाते हैं गिद्ध दिखाते हैं भारती लंबी चौच बाला गिद्ध, सफेथ पीट बाला राज गिद्ध और इजिप्सियन गिद्ध जैसी प्रवासी पे जातियां भी सामिल हैं और याद रहे पिछले कुछ दसकों में गिद्धों की संक्या में भारी कमी आई है गिद्धों की सरक्षन के प्रयास देश भर में तकरीवन दस बार है बर्स पहले सुरू हुए टेलीमेट्री आधारित परियोजना इस दिसा में साथ थकतम है GPS टैगिंग की माद्यम से गिद्धों के आने जाने प्रवास के मार की जानकारी रहवा साधी की महत्पूर्ण जानकारी मिलती है और इससे गिद्धों का विज्ञानिक प्रवंधन सुनिचित हो सकेगा और इस ब्यवस्ता में GPS टैगिंग के साथ गिद्धों के स्वास्त परिच्छन में खून के नमूने लिए गए हैं और इससे गिद्धों के स्वास्त का इस्टेश्ट पता चलेगा सकेगा गिद्धों की एह जानकारी भविस में गिद्धों के विबंधन की नीतियों बनाने में अहम सावित भी होगी अच्छी पहले आगे चलते हैं अंगली ख़बर है आपकी यह आप देखेंगे 8 मार्च 2022 को अंतराश्ती महला दिवस पर आथ मार्च को अंतराश्ती महला दिवस मनाए जाताना तो इस दिर मुखमंत्री शि governing सिवरासिंग कहान ने दिवास में आईश्ट महला सक्तिकरं क्रेडिट लिंकेज कारकरण में महला सक्तिकरं के लिए चार महत् accessories लेकर चार महत्युपोड गोश्नाय की है मुखमंत्री रिकाय की पेड़िस में महला बित्विकास निगम का सुद्री कन किया जाएगा और 100 करोर रुपेर की लागत से मुखमंत्री नारी संबान को सिस्ताफित होगा मुखमंत्री महला उद्यम सक्ति योजना सुरू की जाएगी इंदौर और भुपाल में महला उद्यम प्रोसान के लिए इंडर्स्टियल पार्क बनाये जाएगे मुकमंत्री चोहान एबं भाजापा के राश्टी अध्यक जेपी नडडा ने महला सुअसाहता समूह को पोसन आहर सयंद की चावी सौपी और उन्हें बैंक लिंकेज के माद्धम से 300 करूर रुपे का रिड़ वितरित किया है और इसके साथ ही जल जीवन मिसन में कार करने के लिए महलाओं को टूल किट पिदान किये गया है महलाओं के संकुल इस तरी संगटनों को पुरुस्कित किया गया है और सोसाहता समूह की सफलता की कहानियों की पुस्तिका का विवोचन भी किया गया है महला भी आत्म निर्भर बन रही है और जहां भी महलाओं को मौका मिल रहा है बहुत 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 कर्तब भी दिखा पा रही है अंगली खबर 8 मार्च 2022 को अंतराश्टी महला दिवस के अउसर पर राश्टपती रामनाद कोविन ने महला ससक्ती कण की दिशा में आसाधरन कार करने वाली मद्द पिदेश की जोदेया बाई बैगा को नारी सक्ती प्रुसकार से सम्मानित किया है एक प्रुसकार सहीकत रूप से 2 महलाओं को प्रुसकार किया है अधिवासी बेगा कला को बैस्वेक इस तर पर बढ़ावा देने के लिए मद्पधेश की जोधेया बाई बेगा को नारी सक्ती पुरुसकार से समानित किया गया है और जनजाती ये संस्कीती को कैनवास पर चित्तित करने वाली जोधेया बाई बेगा के काम को अंतरश्टी इस तर पर इटली और फ्रांस में पिदसित किया जा चुका है और याद रही कमजोर और हासिये पर रहने वाली महलाओं की ससक्ती करन की दिसा में आसाधरन और उतके ष्कार करने वाली महलाओं को हर बस नारी सक्ती पुरुसका से समानित किया गया है कुरोना महामारी के कारण 2020 का नारी सक्ति पुरुसका समारो आईजित नहीं वो पाया था कुरोना महामारी ने सब कुछ चौपट कर दिया था आप सभी जानते हैं अंगली खवर की तरफ चलते हैं ये 9 मार्च 2022 को अंतराश्टी महला दिवस के परिपेक्श में महत्मा गांधी नरेगा ये उजना में कारगत महला मेट समान उसाव का आईजिन किया गया है और समान में 75 ऐसी महला मेट को समानित किया गया है जन्होंने अपने छेत में उतकरिष्ट कार किया है और कारकरम में उन्हें प्रमाण पत्त बितित किये गया है इस कारेकरों का आयोजन पिदान संस्था की सहयोग से किया गया है महतमा गांदी नरेगा के अंतरगत महलाओं की सहिभागिता और हकतारी बढ़ा ने बढ़ाय जाने के लिए पिदेस में महला मैट कांट का चैन कर योजना में काम धिया जा रहा है मैट कीरू में महलाओं का मुक्ष धायत, सन्यमकों से रोजगार की मांग और मांग पर उपस्तिति एवं समय पर मजदूरी के भुक्तान में सहियु करना है, इन महलाओं को अर्थ कुसल सन्यमकों के लिए लाउ उधर की अनुसार भुक्तान किया जाता है, तो यह भी याद र तोनेमेंट का रंग बरंगे गुबबरे उड़ा कर सुभारम किया है। कि 8 मार्च 2022 को मद्धपिदेश के नगरिये विकास एवं आवास मंत्री। भूपेंदर सिंग ने बताए कि दीनदायल अंतिवदय योजना की दुतिये चर्ण में 26 परवरी 2021 ते अभी तक एक करोड भोजन थाली का बितरन किया जा चुका है। और मंत्री ने कहा है कि कोविद में हमारी की दूसरी लहर के दौरान 12 अपरेल से 27 जून 2021 तक लागू लोगडायन में 27 लाग 19 अजाल लोगों को रसोई केंदरों से भोजन कराया गया। छे धार्मिक नगरों जैसे मेहर, उंकारिसुर, महेसुर, अमरकंटक, ओरचा, चितकूट में 100 रसोई केंदरों का संचालन आरम किया गया। और रसोई केंदरों में जन सावान को स्वक्ष एवं पोश्टेक भोजन के रोम में रोटी, मौसमी सबजी, दाल एवं चावल उपलद कराया जाता है। रसोई केंदरों में पिती दिन पिती बेक्ती, दोपर के भोजन की विवस्ता 10 रुपे, पिती थाली की दर से सुबए 10 बजे से दोपर 3 बजे तक की जा रही है। चलास सारंग ने रागधानी भोपाल के परभाद चौराय से पर वेस्ट से वंडर के तहत बने 20 फिट उची सेलफी पॉइंट का लोपन बंड किया है। सरक्षन के पिती जागरुपता का संदेश भी देगा। और मंती सारंग ने कहा है कि सेलफी पॉइंट या संदेश देगा कि वेक्सीन से ही सुरक्षा है जो ब्यक्ती एलिजी विल हैं वोई टी का जरूर लगवाएं। अंगली खबर है आपकी ए 10 मार्श 2022 को मुख्मंती सिवराज सिंग चोहान ने भोपाल के चोटे ताला पर 32 वी राष्टी केनो पेरा केनो और पित्थम इस्टेंड़ पैर्ड लिंग राष्टी पिदेउगता 2021 का सोवारम किया है। और इस पिते युगता का युजर सेनियर आईपियस अधिकारी रहे सुर्गियर संजीप कुमार सिंग की इसमित्थी में किया जा रहा है। मेजबान मत्वितेश के 47 खिलाड़ी इस पिते युगता में भाग ले रहे हैं। मेजबान में रिमोर्स के जरिये डॉन उड़ाकर पिदेश के पहले डॉन स्कूल का सोवारम किया है। और याद रही 11 दिसमर को पिदेश में 5 डॉन स्कूल खोलने की घोशना की गई। में से पहले स्कूल का गुवालियर में सोवारम किया गया है। केंद्रिये नागरे को डेन मंतरी जोतियादिस सिंधिया ने काए कि इस डॉन स्कूल में हर माय 40-50 बच्चों को डॉन तकनीक से पिछेट किया जाएगा। डॉन पाइलेट का पिछेटर प्यापती हुआ हर माय उस्तन 30,000 रुपे की आय अर्जित कर पाएंगे। और उन्होंने काए कि मद्विदिस के पाट डॉन स्कूल सुरू होने पर साल भर में लगबग 30,000 पिती स्कूल 500 डॉन पाइलिट तेयार होंगे। और मद्विदिस बरतमार में डॉन तकनीक के इस्तिमाल में देश भर के अगड़ी राज्यों में से एक है। और केंदरी किर्सी एवं किसान कल्याण मंतरी नर्यन सिंग तौमन ने काए कि देश में किर्सी के चेत में ड्रॉन तकनीक को विसे इस बड़ावा दिया जा रहा है। निकट भविस में इस तकनीक इस्तिमाल से करानती कारी प्रकिती भी सामिल है। और उन्होंने काई कि भारस सरकार की किसी बिवाग ने ड्रॉन नीती जारी कर दिये, जिसमें बारवी पास बच्चे चाललाक रोपी तक का अनुदान पराप्त कर ड्रॉन पाइलेट की रूम में अच्छा रोजगार पासकेंगे, और इसी तरह यदि किरिसा किसना तक ड्रॉ आमिने में ड्रॉन तकनीक महत्कूर भूमिका निभारी है, इसी तरह टिड्डी दल के आकमट को आस्पल्व करने में ड्रॉन तकनीक क्रांदी कारी साबित हो सकती है, तो यह भी याद रखिए, और ड्रॉन का उपयोग आप देखिए, दवाद छेड़कने में, आप खेतो में आप देखे, इस काम आता है, बहुत सारे काम आप देखते हैं कि किसी छेत में भी उसका उपयोग हो सकता है, मिट्टी की गुरवत्ता जाचने के लिए, फसल की पहचान करने के लिए, फसल की देखवाल करने के लिए, इसका उपयोग किया जा सकता है, अंगली खवर है कि वन विहा राष्टी उद्ध्यान जू में सुतंत रूप से विचरन करने वाले और बाडों में रखे गए साकाहरी बन्न पराणियों की संख्या 1652 हो गई कितनी? 1652, 1652 और संचालक ने बताए कि इस साल 24, 25, 26 फरवरी को की गई गड़ना में सुतंत विचरन करने वाले आप देखें 1516 बन्न पराणि पाए गए इनमें से 522 चीतल है, 362 सामर है, 81 आप देखेंगे नीलगा है 90 जंगली सुगर है, 257 मोर है, इंक्या मस्यार है, 60 लंगूर है, 71 कालिहरन है तीन चौ सिंगा है, तीन से ही है, 11 बारे सिंगा है, 3 जंगली बिली और एक एक चिंकारा और पेंगोली सामिल है इनमें पिछली तीन बरसों में चीतल जंगली सुवर मोर लंगूर बारे सिंगा घडियाल, पहाडी कछू आदों की संख्या में वड़ोत्री हुई है और इस बस अब तक 38 चीतल गांदी सागर मंदसों और सिवनी अभ्यारन इस्थानांतित किये गये हैं, यानि कि यहां से भेजे गये हैं उद्यान में तीन सिंग बारे बाग, एक सफेद बाग, दस तिनुआ, बीस भालू, एक हाइना, तेरा मगर और दो गौर, वायसन और 28 पहाडी कछूए और तैंतीस जलिये कछूआ और आप देखेंगे छे घडियाल पाए गये हैं और छे बन प्राणी कराइंटाइन सेंटर में गये हैं, इनमें एक तिनुआ और पाँच अपीकन कछूआ सामेले हैं इसमें तो कभी जाय करिए भोपाल तो देख के आया करिएगा बन विहार राश्टी उद्यान को अंगली खबर 11 मार्ट 2022 को लोगसभा के अद्धिक्च ओम बिला निराश्टी युवा संसत महुसाओ के तीसरे संसके के समापन समारों में संसकन के विजेताओं को पुरुसकार पिदान किये इनमें भोपाल की रागे सुरी अंजना को फिथम इस्थान में लाया है लोगसभा अद्धिक्च की बात करें तो आप देखते हैं कि लोगसभा में बर्दमान में 543 टोटल सीटे हैं यह सब आप लोग राजवस्था में पढ़ते होंगे और जो लोगसभा अद्धिक्च होता है उसका चुनार और डारेक्ट किनके दूआरा होता है लोगसभा सदस्थों में सही लोगसभा सदस करते हैं फिती भागियों को सब्मोधित करते हुई लोगसभा अद्धिक्च ने कहा है कि राष्टी युवा संसद युवाओं को संसदी पिक्रियाओं लोकतांत्रिक पिक्रियाओं से परचित कराने के लिए एक अभीनाओ कारक्रम है राष्टी युवाओं संसद महोसा 2022 में राजिस्थान की दुरंगपूर के सिधार जोसे ने दोतियो भटिंडा के अमरपीत कौर नेतितिये स्थान पर राप्त किया है राष्टी युवाओं संसद में रागे सोरी ने राष्ट निर्मार में देशवक्ती की भावनाक मत्विसे पर अपने विचार रखे है और रागे सोरी VUIT बोपाल की छात्रा है वे NSS केड़िट की कोर की सदस भी है NYPF का आयुवाओं के विचार जानने के लिए किया जाता है जो आने वाले वरसों में साजनिक सेवाओं सहित पिमिन केरियर में सामिल होंगे और NYPF का पहला संसकर्ण 12 जनवरी से 27 फरवरी 2019 तक और दूसरा संसकर्ण 23 देसंबर 2020 से 12 जनवरी 2022 तक आयुजित किया गया है NYPF का तीसरा संसकर्ण 14 फरवरी 2022 को जिला इस्तर पर वर्चुल माध्यम से सुरू किया गया 23 से 27 फरवरी 2022 तक देस भर के 2.44 लाग से अधिक इवाओं ने जिला युवा सांसोदों के बाद 25,000 और 1,005 रुपे पिदान किये गये हैं 2 फिती भागियों को 15,000 रुपे का संतावना पुरुस्कार भी दिया गया यह इसमें क्या दिया गया है पुरुस्कार दिया गया है अंगली खबर की तरब बढ़ते हैं हम लोग अंगली खबर 13 मार्ट 2022 को राज सासन ने हिंदी फीचर फिलिम दाकस्मीर फाइल के कथानक और अन्विसे सामान उपयोगी गुडों के दिरिश्टीकत इसे मद्ध देश में पिदरसन के लिए राज्य माल और सिवाकर से चूट पिदान की है टेकसे से वर्डिंजी कर विभाग द्वारा जारी आदिस में ये चूट 14 मार्च से 13 सेप्टमबर तक के लिए दी गई है और दर्सकों के लिए चूट सिंगल स्कीन थेटर्स और मल्टी फ्लेक्स सहित सभी जगे फिलिम पे दरसन पर लागू हो रहेगी और याद रही 11 मार्च को रिल गेति उपूर्ती का लाव लेनी के लिए संबन्दीफ सिंगा घर मल्टीफ्लेक्स द्वारा राज माल सेवा कर किरासी को घटा कर दसकों को इस फिल्म की टिकेट का विकरें किया जाएगा और फिल्म के वितासन के लिए सम्मंदित सिनेमा घर मल्टिफलेक्स को यह आप देखेंगे ठीक है यह याद रिखे दा कस्मीर फाइस में कस्मीर इंदों के दर्द पीडा संगस पलायनो अग्यात की कहानी बताता है ठीक है अंगली खबर है तेरेवाज दोजार 22 को मुकमंदी सिवरासिंग चुहान ने वीडियो कॉन्फेंसिंग के माद्यम से इंदोर गौंदिया हैदराबाद फिलाइट का सुबारम किया है यह फिलाइट फिलाई विग एरलाइस द्वारा सुरू की गई है इंदोर से एहमदाबाद गौा पूने के लिए उडान आरम हुई है और साथी पूने से भोपाज से पूने जवलपूर और गौालिया से एहमदाबाद पूने मुंबई जवलपूर से मुंबई दिल्ली हैदरवाद की उड़ाने शुरू की गई है और मुखमंदरी ने अशा उसर पका है कि पिदेश में परेटरों और धार्मी महत्यों के स्थानों को हवाई सेवाओं और हेलिकॉप्टर सेवा से जोड़ा जाएगा खजराहो से पन्ना, टाइगर रजर, जवलपोर से कानक, खजराहो से ओर्चा, ग्वालिय से सिवपरी और मुरेना की इतिहासिक इस्तलों इन दौर से महेस और आदी के लिए हेलिकॉप्टर सेवा आरम की जाएगी क्या की जाएगी? आरम की जाएगी अंगली खवर की तरब चलते हैं जो अवैद रेत निकाली जाती है ना उसी की बात हो रही है भारती पराणी सर्वेक्षन के बिज्ञानी ओने बताए कि नर्वदा तवा नदी के संगम बांदराभान के साथ हर्दा और खंडवा की असपास की बहावचेत में ये टलसल पूरी तरह से गायव हो चुके हैं और पराक्तिक सौक्षता कर्मी कहलाने बाले ये कचुए काई और सेवाल आदी खाकर जीवित रहते हैं तथा पानी में ऑक्सीजन की मातरा बढ़ाते हैं कचुए अब सोत कर्य भारती पराणी सर्विक्षन की बिग्यानी पित्ति उस महापात्रा ने बताये कि पांच साल पहले जवलपुर से नर्वदान तुरम और हर्दा खंडवा के पास नर्वा के किनारे पर कचुए पाए गये थे जो इस वर्स जन्वरी में दिखाई नहीं दे है और पर्यावन विद सुभास जी पांड़े ने बताये कि मादा कचुए रेत में अपने रहवास में अंडे देकर चली जाती है जो गर्मी में से जाते हैं और रेत में रेत के अवयत खंण में से इनके पेजनर में बेवधान भी हो रहा है और नोंने बताये कि नर्वदान में टेंट पैंगा शुरुआ शुरुआ टेंटोरिया या इंडियान टेंट टर्टल पाए जाते हैं 14 मार्ट 2022 को मद्विदे सासन द्वारा मात्त मित्युदर नवजा सिसू मित्युदर और कोपोशन को कम करने के उद्धे सिपूर में गठित टास्क फोस के इस्थान पर नई टास्क फोस गठित की गई है और अर्थ सास्तरी पिदान मंत्री के आर्थिक सलाकार पश्चत की पूर्श सदस प्रोफेसर समिका रवी नवगठित टास्क फोस के अध्यक्ष होंगी और जबकि अपर मुख सचिब लोग स्वास्त एवन परिवार करने हैं टास्क फोस के सचिब होंगी और टास्क फोस में अपर मुख सचिब महला इवन बाल विकास मिसन संचालक राष्टिय स्वास्त मिसन प्रोफेसर हेड कमणीटी न्यूक्टेशन इंटरमीडियेट फेलो डीवीटी वेलकम ट्रस्ट इंडिया एलाइंस इंडियन आई आई पी एच दिल्ली और डॉक्टर प्रमेश अकबाल एम्स नई दिल्ली को सदस बनाये गया है अटल विहारी वाचपरी सो सासन में नीती निर विसलेशन संस्थान की अतरिक्त मुख कारफालक अधिकारी लोके सर्मा को सदस सचे निउप किया गया है और टास्क फोस मद्पदेश राज नीती आयोगो योजन आयोग के साथ समनवय करकार करेगी और टास्क फोस की बेठक माह में एक बार अथवा आवस्सकता अनुसार आयोजित की जाएगी और टास्क फोस मात नौजात सिसूमित्ति उदर और कोपोसन में कमी लाने के लिए परस्तावित हस्तित तथा संभावित पिरभाव की रिप को आवस्सक सहयोग विदान का निली के लिए अटल विहारी वाचपेश सुसासन एवं नीती विसलेशन संस्तान तक्नीकी सचवाले की रूम में काम करेगा एक कारे करेगा ठीक है तो ये भी आद रखना चाहिए अंगली खबर है 15 माल 2022 को मत्कुदेश की पर्याटन संस्कि और धार्मिक निया सेवं धर्मस्त मंतरी उर्जा ठाकुर और चिकिसा सिक्षा मंतरी विश्वास सारंग ने राजी संगराले में डॉक्टर साधना गंग राडे द्वारा लिखित पुस्तक मन का मोगरा का विमोचन किया है मन का मोगरा एक इसकी है साधना गंग राडे की है या पुस्तक पारसपर इक रिष्टों परवों परंपराओं संस्कारों जीवन मूल्यों और सामाजिक ताने बाने पर आधारी ललित निवंधों का संकलन है मंत्री विश्वास अरंग ने कहा है कि मन का मोग्रा पुस्तक सामाजिक ताने बाने को सहिस्ती है या सहिप परिवार के मूले और आदर्स को समाज की सामने लाती है या भावी पीडी के लिए प्रेड़ना सरोत है पुस्तिका की लेकिका स्वेम 27 सदसों के सहिवत परिवार में रहती है उनके द्वारा लिखीगी या पुस्तक नारी के विभिन रूपों को आदस रूप में सामाज के सामने लाती है इभी देखने को मिलेगा अंगली खबर की तरफ चलते हैं हम लो अंगली खबर है हाली में केंद्री परियावन बन और जलवाई परिवर्तन मंतराले केंद्री जल सकती मंतराले द्वारा सहिवत रूप से वनिकी सम्मंधी पहलों के माध्यम से 13 पिर्मुक नदियों के काया कलप पर जारी और बिष्दित परियोजन रिपोर्ट में मत्धेश की जीवन दायनी नदी नरवधा को सामिल किया गया है से नरवदा को और विस्तित परियोजना रिपोर्ट में 13 पिर्मुक नदिया जिसमें जेलम, चैना, और रावी, ब्याज, सतलो, यमना, ब्रमपत, लूनी, नरवदा, गोदाबरी, महानदी, किष्णा, कावेनी नदी सामिल है, 13 नदियां सामिल हैं, परियोजना के अंतरका 202 सहाइक नदियां और सहत 13 नदियों की लंबाई 42,830 किलोमीटर हैं, और ये 13 नदियां सामविक रूप से 18,90,110 बरक किलोमीटर के लिपोल बेचिन चित को अच्छा दित करते हैं, जो देश के भोगुलिक चित का संतावंद समलो कितना 45 पितिसत हैं, और विस्तित परियोज जल संकट नदी के परिस्तितिक तंत के छरण का कारण है, और आप देखेंगे नर्वदा नदी जिसे रेवा के नाम से भी जानते हैं आप लोग, उत्ता दच्छन भारत के बीच एक पारसपरिक सीमा की तरह कार करती, ये अपने उद्गम मैकल परवत के अमरकंटक सिकर से पश्चिम की ओर, तेरे सो बारे किलोमीटर भेते हुए खमबात की खाड़ी अरप सागर में मिलती है, ये परियवजिना रिपोर्ट एक बहु देखी है, बहु इस तरी है, बहु इत धारक, बहु विसेक और समग विसलेशन पर दरिश्टी कौन पर आधारित हैं, ताकि आ बनकी के जरीए आप देखें, तेरे नदियों की सरक्षन के तरह नदियों के दोनों के नारों पसगन पौधार ओपन किया जाएगा, और इससे बन चेत्र में 7,417.36 बर किलोमीटर चेत्फल की विद्धी होने की उमीद भी है, और पिस्तावित हस्तेचे से 10 साल पुराने ब्यक्षार ओपन से 55.1 000 000 000 tons कैरवन डायोकसाइड और 20 साल पूराने ब्यक्षार ओपन से 74.6 million ton कैरवन डायोकसाइड कम करने में मदद भी और तेरे नदियों के परिदियों के पृतिसमें पिस्तावित हस्तेचे से गमी भी आएगी यह भी देखने को मिलेगा अंगली ख़बर आप देखेंगे आपकी है हाल ही में एप एस एस एड़ाई की किया गया है खाद सुरक्षा पारीतंद को मजबूद करने हो और आम नागरेकों में गुडवत्ता पूर्ट खाद पदार्थों के उपयोग की उपभोग की संस्कीती को विश्चित करने के लिए इसमार्ट समार्ट सिटी चैलेंज पिती उगता हुई है और इसमें खाद सु पिजे टेवल मार्केट, भोग, इट राइट स्कूल, इट राइच केमपस और हाईजीन रेटिंग आधी सामिल रही है और पिदेश में खाद सुरक्षा पिदसासन द्वारा आम नागरेकों को गुडवत्ता पूर, स्वास्त पिर्द, एवं पोस्टिक खाद पदार्थो उपलब्द करानी की खाद पदार्थों में मिलावट करने वालों कि विरूद मिलावट से मुक्ती अभियान चलाया जा रहा है और पिदेश में खाद पदार्थों की जाज के लिए 15 चलेत पिरियोक साला संचाले थे हैं, चलेत पिरियोक साला से मात 10 रुपे में आम नाग अधिर्यों थे भूट प्रमाडपत करने वाल पितन मंदिर महाकाल मंदिर अजयन भोग फिर्माडपत प्रापत करने वाल पितन मास्जित दरगा यहाकीमी बुरहानफुर की देखने को मिलेगा अंगली खवर चलते हैं या आप देखें सोले माट 2022 को आयक्त उच्च सिक्षा दीपक सिंग ने बता है कि राश्टी मूल्यांकन और पित्यायन परिशत ने कॉलेजों की मूल्यांकन पिकीरिया में बदलाओ किया है अब जिन महाविध्याले उन्हें एस्थापना के एक बर्स पूर्ट कर लिये हैं उन्हें प्रिविजिनल एक्कृडियेटेशन मिलेगा और दीपक सिंग ने बताए कि यह बात सरोजीनी राइडो सास्की कन्या असनुगत्र महाविध्याले में provisional accreditation पिसीक्षन पर एक दिवसी कार साला को सम्भूदित करती हुए कई है उन्होंने का किसी भी सेक्षडिक संस्थान के overall performance के मुल्यांकन के बाद नेक accreditation मिलता है नए स्थावित कॉलेजों के लिए pack एक अच्छी पहले है उन्होंने पिसीक्षन में आई भोपाल एवं सागर संभा के महाविध्यालेओं के प्रिचार और प्रध्यापकों को अपने अपने महाविध्यालेओं को नेक मुल्यांकन के लिए तियार करने का अन्रिदेश भी दिया है और पेसिक्षन में 50 महाविध्यालेंग के 110 प्राचारों और प्याध्यापक सामिल हुए हैं याद रहे प्रोविजिनल एकी डिटेशन का पेसिक्षन भोपाल उज्जेन जबलपुर ग्वालियर में दिया जा रहा है और याद रहे बिल्डिंग सरक बिल्ड जैसे जगों पर निर्माड करने वाले 12,15,000 में सोसाइटी और करमकार मंडल द्वारा अनुवंद के तहद आयुसमान योजना से जोड़ा जा रहा है अनुवंद के तहद करमकार मंडल में 10 सरमेंग परिवारों को काड बना कर फिरी एलाज की सुविधा दी जाएगी इसके तहद पेस्ट के 12,1,000,000 सरमेंग परिवार को हर साल 5,000,000 रुपे तक के निसुल एलाज की सुविधा मिलेगी और पिदेश के आप देखेंगे कि 90 पिस्ती आसंगटि छित की सर्मेक हैं, इन सर्मेकों को आईसमान एवजिना से फ्रे इलाज की सुभिधा मिल सकेगी, मजदूर कई बार निर्माड कारियों की द्वरान होने वाले हाथ से उमें घायल हो जाते हैं, और आरतित तंगी के चल करमकार मंडल द्वरा बहिन किया जाएगा, इसके लिए पिती मजदूर करीब 1052 रुपे की रास्ती सालाना प्रीमियम के तौरपन निराब मैम सुसाइटी के करमकार मंडल द्वरा जमा की जाएगी, तो इस खबर को भी याद रखना रखियेगा अंगली खबर है आपकी, 21 मार्च 2022 को मुखमंत्री सिवरा सिंग चोहान ने भोपाल की मेजर ध्यानचंद हौकी स्टेडियम में आयोजित अबदुल्ला खान हैरिटेज कप हौकी टूनामेंड 2022 का सुबारम किया है, और साथी मुखमंत्री ने अबदुल्ला खान भोपाल में भी है, भोपाल में यह टूनामेंट 21 से 27 मार्च तक चलेगा और याद रहे अबदुल्ला खान कब कॉफी टूनामेंट 1931 में स्थापित हुआ था, कब 1931 में, बीच में यह बंद हो गया था, कुरोना के कारण भी इसमें ब्योधान हुआ था, और इस अवसर प उजबेक्रिस्तान में आयोजित ACN फिसिंग चेंपियंसिप में, इवी इवेंट में रज़त पदक बिजेता प्रिग्या सींग और कांस पदक बिजेता आरें सेन, और जार्डन में आयोजित ACN यूध बॉक्सिंग चेंपियंसिप में, कांस पदक बिजेता अमन सींग वि और आप देखें ब्राजील 2022 के लिए चैनित मद्पदेश की बैडमेंटन, खिलाडी, गौरांसी, सर्मा और टैनिस खिलाडी धननजद दोबे को एक एक लाग प्रपे का पिती कात्मक चैक भेट करके सम्मानित भी किया है खिलाडियों को, अच्छी बात है, अंगली खबर है 21 मार्ज 2022 को ट्राइफेड के अध्यक्ष राम सिंग राठवा ने भोपाल हाट में जेविक जनजाती उतपादों दस्तकारी के सामानों की जीवन्त पिदरसनी आदी बाजार का वज्जूल माध्यम से उतगाटन किया है, और यह पिदरसनी 21 मार्ज से 30 मार्ज 2022 तक चलेगी और इसमें देश की 15 राज्जों का पितिने दित करने वाले 70 से अधिक इस्टॉल होंगे और जनजाती जीवन के मूल लोकाचार का पितिने दित करते हुए 10 दिन तक चलने वाले इस उस्सव में देश की 15 राज्जों की जनजाती हस्तित सिल्प कलाप एंटिंग कपड़े आभूसणो की पिदरसनी सहभिक्री होती है यहादि बंचित लोगों की अजीपका में सुधार के लिए Tripид की संगषट प्रयासों का संग ही एक हिस्सा है जो पिछले दो वर्सों में सबसे जंदा प्रभावित हुए और आदी बाजार में ट्राइब्स इंडिया और जंजाती कारीगरों द्वारा पिस्तुत किये जाने वाले उत्पाद जैसे मद्ध पिदेश की पिसित महेसो साडिया, लद्दाक और हिमाचल पिदेश के गरम उनी कपड़े, तमिलाडू के जंजाती लोगों द्वारे तो ये भी आपको याद रखना है, अंगली खावर की तरफ चलते हम, हाली में केंदरी आवासन एवं सहरी कार मंत्राले द्वारा, मद्ध विदेश के लिए पिदान मंत्री आवास योजना, सहरी बी एलसी घटक में 1,15,564 हिद गराहियों के आवास सुईकित किये गया है, और नगरिय विकास एवं आवास मंत्री भूपेन सिंग ने बताया, कि इन आवासों के लिए केंदर राज्य के अंस्त के रूमें आवास बनाने हित्व, हिद गराहियों के खाते में 2,889 करोर रुपे आवन आंतरित किये गया है, और पिदान मंत्री आवास बनाने के लिए केंद्री आवासन एवं सहरी कार मंत्री हरदी पुरी से भेट कर पिधान मंत्री आवासे उजना सहरी के लंबित पिस्ताओं को सुईकिति करने का आग्रे किया था तो ये आग्रे सुईकार कर लिया गया अगली खबर है आपकी 24 मार्च 2022 को केंद्री ग्रावाइड विकास मंत्री ग्रीडा सिंग द्वारा नई दिल्लीम के डॉक्टर अमवेट का इंटरनेशनल सेंटर के में मजदूरी से सौर वजगार तक का सफर करने वाले जिला नरवरदापुरम की मेरा यादव कुंता भाई यादव को संबानित किया है एक नाम है मीरा भाई और एक नाम है कुंता भाई ये दोनों महिलाए महत्मा गांदी नरेकास में पहले मजदूरी का काम करती थी और सोई सहता समूहों से जुड़ने और मनरेगा के प्रोजेक्ट उननती के तहत पिसिक्षन पराप्त करने की बाद दोनों ने डेरी उतपादन का कार प्यारम किया और जिसमें अब दोनों को 10,000 से 15,000 रुपे तक मासिक आय हो रही है और याद रही केंद्री एक ग्रामीट विकास मंतराले द्वारा आजादी के अमरित महोसा में समस्त राज्यों से प्रोजेक्ट उननती में पिसिक्षित पत्चतर पिती भागियों का चैन किया गया है जिसमें मद्पिदेश की ये दोनों महलाएं भी देखने को मिलेगी प्रोजेक्ट उननती के केंद्री ग्रामीट विकास मंतराले की मनरेगा डिवीजन का एक कारकरम है इसे बनरेगा में काम कर रही ग्रामीट परिवारों के सदस्तों को उनकी रोची की आधार पर पिसिक्षन दे कर उन्हें रोजगार और सो रोजगार की काबिल बनाने के लिए सुरू किया गया है अंगली खबर की तरफ हम लोग बढ़ते हैं या आप देखिए 24 मार्ट 2022 को मद्पेदेश के किसान का लिया डियों किरसी बिकास मंत्री कमल सिंग पटेल और इजराइल दूतावास के किरसी पितिनिदियों की वीच होई बर्चूल मिंटिंग में नेडे लिया गया कि मद्पेदेश में माइक्रो इरिगेसन एवं हाइटे एग्रिकल्चर के लिए तीसरा सेंटर और एकसिलेंस हर्दा में खोला जाएगा और मंत्री कमल पटेल ने इजराइली दूतावास के किरसी संबंधी पितिनिदियों से चर्चा कर उन्हें निवाड मालबा छेत में मसाला औस्दिये और फूलों की खेती के लिए उफियुक में इजराइली सहयुक से उन्हेत किरसी को बढ़ावा देने के लिए चेदवाड़ा और मुरेना में सेंटर और एकसिलेंस का किरियान मनमी पिक किरिया धीन है तीसरा सेंटर हर्दा में खुल जाने से निवाड मालबा एवं नरवता घाटी चेत्रों में उध्यान की फसलो और असदी ये फसलों पूलों की खेती को बढ़ावा मिलेगा और किरिस्तकों को नवीन तकनीक की जानकारी मिलेगी और जिस्ते की फसल विवित्ता के साथ उत्वागदत्ता और गुर्वत्ता को भी बढ़ाया जा सकेगा इस्ते क्या किया जा सकेगा बढ़ाया जा सकेगा अंगली खबर की तरफ चलते हैं अंगली खबर की तरफ बढ़ते हैं 24 मार्च 2022 की है मद्पदेश की मुखमंतरी सिवरा सिंग चोहन साब ने कुसा भाव ठाकरे सबागा में मद्पदेश महला उद्दिमी संगठन की कौनफरेंस सुईप 2022 का सुभारम किया है और इसका आयोजन MP Association of Women Interveneors मावे ने किया था और इस आउसर पर मुखमंतरी साहब ने महला उद्दिमीयों को प्रोसान करने के लिए नए लाबकारी प्रावधान किये जाएंगे इसके लिए पिछली तियोजनाओ में जरूरी संसोधन किये जाएंगे और मुखमंतरी साहब ने कहा है कि मुखमंतरी महला उद्मी योजना प्यारम की जाएगी और भोपाल और इंदवर में महला उद्मीयों के लिए अलग industrial cluster बनाया जाएगा जिलों में MSME सेक्टर में पितिक जिली में महलाओं के लिए cluster आरक्चित करने की ब्युस्ता की जाएगी और इस टार्टप नीती में भी महला उद्मीयों के लिए सोविधाएं बनाने की प्रावधान रहेंगे इस टार्ट योर बिजनेस इन 30 डेज में महला उद्मीयों को विसे सोविधा भी दी जाएगी जबलपुर अर्न इस्थानों पर मल्टी स्टोरी फैक्टरी कॉंपलेक्स के निर्मार सहत मुकमंतिरी नारी सम्मान कोस की स्थापना भी की जाएगी ये भी कहा गया है मुकमंतिरी साहब के द्वारा अंगली खबर की तरफ चलते हैं ये आप देखे 25 मार्च की बात हो रही है 25 मार्च 2022 को जल जीवन मिसन में प्रिदेश की समग ग्रामीड आवादी को घहरलू नल कनेक्शन से पेजल की आपूर्ती करवाकर इंदोर संभाग प्रिदेश में अबल हो गया कौनसा इंदोर इंदोर संभाग में मिसन के जरीए अब तक 9,67,000 ग्रामीड परिवारों को नल कलेक्शन से जल उपलब्द कराया जा चुका है मिसन में इंदोर जिले की 387, धार जिले की 412, जाबुगा जिले की 425, बढ़वानी जिले की 265, और अलीराजपुर जिले की 114, खरगोन जिले की 380, खंडवा जिले की 313, बुरहान पो जिले की 873, जल सरचना है सामिल है लोग स्वास्त यांदी की बिभाग द्वारा इंदोर सभा की 8 जिलों में अब तक 2671 करोड, 79, 32,000 रुपी लागत की 2389, जल पिदाय उजनाओं की सुईकिती जा चुकी है और विभाग द्वारा मिसन की इमापदन्नों की अनुसार इंजलों की लिए नवीन और रेट्रो फिटिंग की रुप में सुईकिती सभी जल पिदाय उजनाओं की लिए कारसतत रूप से जारी है ये भी आप देखेंगे अंगली खबर की तरफ हम लोग बढ़ेंगे तो 25 मार्ट से 2022 की खबर है राजसासन ने पिदेश में अटल नवीकरण और सहरी परिवर्तन मिसन योजना की संचालन के लिए मुख सचिप की अध्यक्स्ता में राजस्तरिये उच्च सक्ती प्राप्त संचालन संती का गठन किया है और समती City Water Balance Plan, City Water Action Plan के आधार पर State Water Action Plan को मंजूरी देने और विस्तित परियोजना रेपोर्ट की पिसासन नेग अनुमोधन करेगी इसमें, यह भी आपको देखने को मिलेगी अंगले खबर की तरफ चलते हैं, 26 मार्ट 2022 की है, मद्पिदेश के मुकमंत्री साहब ने कहाई कि पिदेश की विविन सहरों में गोवर धन प्रोजेक्ट सुरू किया जाएगा गोवर धन प्रोजेक्ट सुरू किया जाएगा, और मुकमंत्री इन कहाई कि गाय के गोवर को क्रे करने की विवस्ता की जाएगी, यानि खरीदने की गोवर का बड़े पिर्माने पर गोव काष्ट के निर्माड में किया जाएगा, और इसे पुरोजाहित किया जाएगा, जिससे गोव पालकों को भी रासी प्राप्त हो गुजरा सहित अनराज्यों में गोव सम्मर्धन और गोव सरक्षन की प्रयोगों का अध्यन कर मद्पिदेश में नभीन कारियों की शुरुवात की जाएगी, और गोव सालाओं को स्वालमी बनानी के लिए ठोस प्रयास भी किये जाएगे, आम जन को गाय और सड़क पर व अंगली खबर आप देखेंगे, यह बात है कहां की, 26 मार्ट 22 की, भोपाल की मेगनायनी एमपोरियम जीटीपी, जीटीपी कॉंपलेक्स में महेसो उस्वा का सुभारम किया गया है, यह उस्वा 22 अपरेल तक चलता है, महेसो उस्वा का प्यारम पिसिद गौंडी चितकार दुरगाबाई ब्याम ने किया है, यह उस्वा पर दुरगाबाई ब्याम ने कहा है कि यह उस्वा हमारी सानस्कितिक पहचाने, इससे कलाकारों को नया उस्वा मिलेगा, मत्विदेश हस्त सिल्प एबं हतकरगा आयुक्त, अनुभा स्रीबास्तों ने कहा है कि विकास बड़े के उत्पादों को भी सामिल किया गया है किया गया तो यह भी याद रखिएगा अंगले खबर देखते हैं यह आप देखें 27 मार्ट 2022 की घटना है भारती रेलबे की पुरोष होकी टीम ने मत्पिदेश की राधानी भोपाल में आजित अबेदुल्ला खान हेरिटेज होकी कप टूनामेंट जीत लिया है और फाइनल मुकाबले में रेलबे स्पोर्ट परमोशन बोर्ड की टीम ने आर्मी 11 को दो गोल से पराजित किया है और यह पितिश्टे ठौकी टूनामेंट भोपाल की मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में 21 मार्च से 27 मार्च दोजार बाइस तक खिला गया जिसमें एक दरजन टीमों ने भाग लिया था और 1931 में आप देखेंगे उबदुल्ला गोल्ड कप के रो में शुरू हुआ था यह पितिश्टे टूनामेंट कई दसकों से चल रहा है अपनी खेल यातरा के दोरा इसने कई अंतराश्टी खिलार्जियों को सेजन भी किया यह पितियोगता आखरी बाद 2016 में खेल गी थी और इस साल 6 वर्स के अंतराल के बाद इसी फिर आयोजित किया गया और पिछली बाद 2016 में यह टूनामेंट बिपी सीयल ने जीता था रेलवे की टीम उब्बिजेता रही थी और मैन आप दा फाइनल मैच रेलवे के जुगिंदर बने वही सर्फसेश डिफेंडर जीत बने और सर्फसेश मिड फिल्डर नियाज रहीम बने रेलवे टीम के अर्जुन को मैन आप दा टूनामेंट चुना गया है और याद रही भारुकती रेलवे ने लगबक 3,000 सक्रिय पुरोस महला खिलाड़ी है रेलवे के पास RCF, कपूर थला में समर्पित होकी आकादमिक, सहत देश बर में 1,2 साल खेल बुने आदी धाचा भी है 2020 में टोके ऐलंपिक में चौथा हिस्ता नहालहांसिल करने वाली भारती महला होकी टीम की कुल बहारती पुरोस होकी टीम में भी भारती डिलवे के दो खिलाड़ी थे अधिक लाग की गिरामी आबादी जनसंक्या वाली बुरहानपूर जिले में जल जीबन मिसन में आप देखेंगे कि 129 करोरों पेसे अधिक लागत की जल पिदाय योजना उसे पिते ग्रामी परिवारों तक अब जल से जल पहुच रहा है और जिले के दोनों वुरहानपूर खक नार विकासखंड में 167 ग्राम पंच्यायत हैं और तीन सो चंगन ग्राम है जल जीवन मिसन में जले के सभी गाओं के सभी परिवार घर तक जल कलेक्शन से जल की उपलवद करवानी की विस्ता की गई है और मिसन की गाइड लाइन के अनुसार जिले के पिते ग्राम में ग्राम जल एवन सख्षता समती गठित की गई है और ग्रामीर परिवारों को मिल रहे है जल की गुरवत्ता की समचित जाच के लिए 541 महलाओं को एप टीके से जल परिक्शन का पिसिक्शन दिया गया है पाल के बिग्यानियों ने सौर उर्जा चलित इप्राइम मूवर यंद विक्सित किया है यह सौर उर्जा से चलित इंथ है जिसमें किसान सरिफ एक घंटे में सभाई एकर जमीन में दवा कर छिड़का हो कर सकेंगे इतना ही ने जमीन की जुताई निराई 5 घंटे से कम समय में सियंथ की साहता की जा सकेगी जिसमें इदन खर्च नहीं होगा और इस एंथ की बैटरी एक बार चार्ज होने के बाद 3 घंटे तक चलेगी और सौर उजा से चार्ज हुई बैटरी से किसान घर के बिजली भी जला सकेंगे इस एंथ का उपयोग अनाज को लाने ले जाने में भी होगा और इसके अतरिक्त आप देखें संस्थान के बिज्ञानियों ने सीन्जी इंजिन भी बनाया और जिसे ट्रेक्टर में लगवाने की बाद खेती की लागत भी कम की जा सकती है तो किसानों के लिए एक पहल की गई है अंगली ख़बर में आप देखेंगे एक 30 मार्ट 2022 की है इसमें मद्धपिदेश पावर जेनरेटिंग कमपनी लिमिटेट एवं राष्टी विद्धूत पिसिक्षन पितिष्थान और इसमें आप देखें मद्धपिदेश पावर जेनरेटिंग कमपनी के कमपनी के कर्मिकों को बिभिन तकनीकी इवं प्रवंद्रिक किये विश्वों पर स्पिसिक्षन दिया जाएगा और इसमें आप देखें मद्धपिदेश पावर जेनरेटिंग कमपनी के पिरवंद संचालक मंजी सिंग ने कहा है कि कमपनी के इस पिरयास्ति कार्मिक कमब्याई पर अधिक गुडवत्ता पूर्ण पिसिक्षन पर आप्त कल सकेंगे और अनवंद के अनुसार टैनिंग इस्टिट्यूट के देश में इस्तित दस अंस्थानों द्वारा ओनलाइन और ओपलाइन पिसिक्षन दिया जाएगा तो इस तर ऐसे आप देखें मार्च महिने में जो भी घटना है घटी उनका एक ओवर्वीव हुम लोगों ने ले लिया है अंगली क्लास में हम लोग अपरेल 2022 में जो घटना है घटी थी उनका भी एक ओवर्वीव ले ले लेंगे और इन्हें रिविजन के पॉइंट भी उसे आप लोग देख सकते हैं यह महत्वोर्ट तत्ती इनमें सामिल किये गाए ठीक है आपका कोई सवाल हो मेरे लिए सुझा हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं